yogiadityanath जी को निवेदन कर रही हूँ, जब आपको मठ में भेज रहा था घंटा हिलाने के लिए, अब माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, अब माननीय अमित जी को भेज रहा था गुजरात, वो दिन भूल गई क्या? माननीय yogiadityanath जी को ये कुछ भी बोल देता है, ये अपने बिरादरी राजभरों को दस पीढ़ी पीछे ले गया है। ये पहले बोलता था कि से हम कोई चुनाव नहीं लड़ेंगे, हम कोई एमपी एमएलए नहीं बनेंगे, हम कोई मंत्री नहीं बनेंगे। देखे नहीं लड़का का शादी किया, दुकान ब्रजेश सिंह आ रहे हैं, दुकान ब्रजेश सिंह आ रहे हैं, दुकान मुख्तार आ रहे हैं, दुकान अतीक आ रहे हैं।
omparkash Rajbhar जी घोसी विधानसभा का चुनाव हारने के बाद अब मंत्रिमंडल में शामिल होने के लिए डेट दे रहे थे कि बहुत जल्द मंत्रिमंडल का विस्तार होगा, उसमें हम मंत्री बनेंगे। अभी तक ओम प्रकाश जी मंत्री नहीं बन पाए, तो क्या कहना चाहती हैं?
अरे भैया वो फ्रॉड है। दो हज़ार चार में हमको चुनाव लड़ाया था भूतपूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय चंद्रशेखर के खिलाफ। उनके भतीजे एक पप्पू एमएलसी है, उनसे दस लाख रुपया लेकर और दो हज़ार चार में कह रहा था अकबरपुर लड़िए, तब पूर्व मुख्यमंत्री मायावती जी अकबरपुर से लड़ रही है। ये क्या बोलता है, इसकी वाणी नहीं देखते हैं। माननीय yogiadityanath को इस पे बुलडोजर नहीं चलना चाहिए।
अरे उन्हीं की सरकार में मंत्री बनने की बात कर रहे हैं।
अरे क्या मंत्री, इसको तो हम निवेदन करूंगी माननीय yogiadityanath जी से कि इसको राज्यसभा भेज दीजिए। आपके तमाम कोटे हैं, एमपी एमएलए हैं, आप भेज दीजिए कोटे में। ये जाएगा, जिस पत्तल में खाता है उसी पत्तल में छेद करता है। बसपा में रहा तो वही किया, भाजपा में गया तो वही किया, सपा में गया तो वही किया, अब भाजपा में गया है तो वही कह रहा है, उट पटांग बोल रहा है। बताइए, हम लोग अगर साड़ी की लिबास में है फिर भी अदब के दायरे में बोलती हूँ, अदब के दायरे में जाती हूँ जजमान के पास। हाँ, ये किस तरह का शब्द इस्तेमाल करता है? क्या इस पे कानून नहीं लागू होती है? इस पे पुलिस वाले नहीं एक्शन ले सकते हैं? इस किसका दोष है?
अरे उन्हीं की सरकार में मंत्री बनने का सपना देख रहे हैं कि बहुत जल्द हम मंत्री बनेंगे योगी सरकार में।
अरे वो नहीं बन पाएगा बाबू, वो फराड है। ऐसी ऐसी शब्द मत बोलवाइए जो वो मन
योगी, योगी जी नहीं बनाएंगे सुनने वाले हैं।
वो मुर्गी गइल बसवारी में चरे ना तो बुझलस कि वृंदे बन ह, लागल ओके कोड़े कि अब गेहूं चाउर मिलेला। तो यही से न माननीय yogiadityanath जी को निवेदन कर रही हूँ, जब आपको मठ में भेज रहा था घंटा हिलाने के लिए, अब माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, अब माननीय अमित जी को भेज रहा था गुजरात, वो दिन भूल गई क्या?
माननीय yogiadityanath जी को। ये कुछ भी बोल देता है, ये अपने बिरादरी राजभरों को दस पीढ़ी पीछे ले गया है। ये पहले बोलता था कि से हम कोई चुनाव नहीं लड़ेंगे, हम कोई एमपी एमएलए नहीं बनेंगे, हम कोई मंत्री नहीं बनेंगे। अपनी लड़का के लड़ावता, अपने लड़ता, अपनी ए, मेहरारू के लड़ावता, अपनी बेटी के लड़ावता, अपने बहू का लड़ाता। जवाब दे दो omparkash Rajbhar.
अब उनकी पार्टी में तो दो फाड़ हो गया, सो महेंद्र राजभर जी अलग दावा ठोक रहे हैं कि उनके साथ राजभर हैं, omparkash Rajbhar जी के साथ राजभर लोग नहीं जुड़वा हैं।
तुम देखिए बाबू, जो अत्याचार किया है ना उसका विनाश हुआ है, बात समझ रहे हैं। जो फराडगिरी किया है उसको भी ये जनता चलने वाल देने वाली नहीं है। मैं जानती हूँ कि माननीय yogiadityanath जी इसको जगह नहीं देंगे, इसलिए इतनी उटपटांग शब्दें बोलता है कि मैं क्या बताऊं।
तो क्या मतलब उनको मंत्री नहीं बनाएंगे ओम प्रकाश जी को?
नहीं नहीं, वो राजभर जाग चुके हैं भैया। इत-, वो शब्द मैं नहीं कहने चाहती हूँ जो शब्द वो बोलता है। चुनाव आने दीजिए। वो माननीय yogiadityanath जी दो दो बार मुख्यमंत्री बने हैं, वो खुद डिसाइड कर लेंगे कौन सही है कौन गलत है।
अरे माफिया ब्रजेश सिंह को चुनाव लड़ाने की बात कर रहे हैं गाजीपुर से लोकसभा का चुनाव अपने टिकट पे ओम प्रकाश जी, तो कहीं ना कहीं माफियाओं के साथ बड़ी करीबी इनकी है क्या?
मगर हम्म, अरे ई, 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 का बोलेला, ई तो कहेला कि हमसे बढ़ के माफिया कौन है। अभी अब्बास का इसके पार्टी से लड़ा था सुहेल देव से, और उस बेचारे को लास्ट में कह दिया कि इससे हमें कोई मतलब नहीं है। अरे ये पूरा ये इसको क्या कहे, फराड है ये, ये फराड है, बात समझ रहे हैं। देखे नहीं लड़का का शादी किया, दुकान ब्रजेश सिंह आ रहे हैं, दुकान ब्रजेश सिंह आ रहे हैं, दुकान मुख्तार आ रहे हैं, दुकान अतीक आ रहे हैं, और चला गया ना। तो जो बाबू ये दुनिया है, यही सबको भोगना है। जो जैसा करेगा उसके सामने आएगा। जनता यहाँ की चालाक हो गई है, बात समझ रहे हैं। जो भी किसी से बात कीजिए उसको अदब के दायरे में बोलिए, बात समझ रहे हैं। ये क्या क्या बोलेगा अभी मैं नहीं खोल रही हूँ, आपके दुआ से चुनाव आने दीजिए फिर बताऊंगी। अभी तीन जगह मैं प्रचार कर रही हूँ, आजमगढ़, घोसी और बलिया, बात समझ रहे हैं। और हमारे मुखिया का जी जिस दिन ऐलान हो जाएगा कि इससे लड़ना है, वो फील्ड में छोड़ूंगी नहीं। इसी शब्दों के साथ अपने वाणी पे विराम देती हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय समाजवादी पार्टी।
चलिए देखिए दोस्तों, घोसी लोकसभा चुनाव में सरगर्मियां धीरे धीरे तेज हो रही हैं और चुनाव भी करीब है, तो ये कहीं ना कहीं दावेदारी अपनी पेश कर रही हैं। घोसी लोकसभा चुनाव में चुनाव लड़ने की तैयारी में जुटी हुए हैं और किन्नर महासभा के प्रदेश उपाध्यक्ष के पद पर इनकी नियुक्ति हुई। समाजवादी पार्टी को मजबूत करने की जिम्मेदारी इनको दी गई है। तो आज थे हम उत्तर प्रदेश के मऊ जनपद में, Shweta Kinnar आज हमारे साथ थी, उनसे बातचीत की। नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, धन्यवाद।